हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने मोटरोला जी 62 एंड्रोइड मुवाइल फोन में स्क्रीन टाइम आउट सैटिंग को आप कैसे कि इची के साइड में आना है और यहां पर आपको स्क्रीन टाइम आट का यह उक्षन देखने को मिल जाएगा स्क्रीन चोटा सा पेज ओपन होगा इसमें डियोंन यहरं थया जैसे हैं 15 थर sort तो यहां पर होगा क्या कि जब आप अपने फोन को यूज नहीं करेंगे ठीक है ऐसी टेवल पर भी किसी भी जगे पर रखा हुआ आपका फोन और उसकी फोन की जो लाइट है वो चालू है ठीक है तो इससे होगा क्या कि यहां पर जो है जो मैंने टाइमिंग सिलेक्ट की है 30 मिनट की तो आटोमाटिक 30 मिनट बाद जो है मेरे मूबाइल फोन की जो लाइट है वो आफ हो जाएगी ठीक है यह सेटिंग जो है कुछ इस तरीके से काम करती है तो आप इसे जो है 15 सेकंड वन मिनट टू मिनट पर भी सिलेक्ट कर सकते है तो इस तरीके से ही है आप जो है सेटिंग को चेंज कर सकते हैं अपने Motorola G62 Android iPhone में अब मैं आपको इस सेटिंग को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूं सबसे पहले तो शेटिंग पेज ओपन करना है और सबसे उपर आपको यहाँ पर search setting का option नज़राएगा इसी select कर लेना है इसके बाद यहाँ पर आपको search bar में type करना है screen timeout यहाँ पर हम screen timeout यहाँ पर लिख देते हैं हमने screen timeout जैसे यहाँ पर लिखा है तो नीचे की side में option आपको इससे select कर लेना है इससे होगा क्या कि आपका mobile phone आपको directly इस setting तक लेकर आ जाएगा और इस तरीकी से indicate भी करेगा और यहाँ पर आने के बाद आप जो है screen timeout setting को shortcut तरीके से change भी कर सकते हैं